पब्लिक टीवी आपकी आवाद गंगा जल की आवशकता थी लेकिन उस दौरान मागंगा स्वाग में रहती थी ऐसे में मागंगा को धर्ती पर लाने के लिए राजा भागीरत ने कठोड तपस्या की उनकी कठोड तपस्या से प्रसंद होकर मा गंगा ने धर्ती पर आने का उनका आग्रह स्विकार कर लिया लेकिन परिशानी की बात ये थी कि गंगा मा कप्रवहव वेग इतना तेज था कि उनके धर्ती पर आने से पूरी प्रत्वी पर कोहरा मच जाता और दुनिया तबाह हो जाती ऐसे में मागंगा के कहने पर राजा भागीरत ने भगवान शिव की तबस्या की और उन्हें प्रसन करके उनसे माता गंगा को अपनी जटाओं में इस्थान देने के लिए कहा और लगबग 32 दिनों तक मागंगा शिव जी की जटाओं में बहती रही इसके बाद जेश्ट महा के शुक्ल पक्ष की दश्मी तिथी को भगवान शिव ने अपनी एक जटाओं खोली जिससे माता गंगा का धर्ती पर आगमन हुआ इसलिए गंगा दशेरा मनाया जाता है गंगा दशेरा है आज भगीरथ जी गंगा जी को पिर्थी पर लाए थे तो गंगा जी ने सबको कुन दिया है आज गर्मी भी चल लई है गर्मी बहुत है लिहाजा मैंने ये थोटा सा प्रॉग्राम मेरे जो देनिक रियलियात्री संगड़ने उसके बैनर तले मैंने यहा प्लादू नरसेवा नरेंसेवा पब्लिक टीवी आपकी आवाद